Hyper text markup language के आज के इस क्लास में हम लोग का जो टॉपिक है वो है हाइपर लिंक मतलब एक फाइल से दूसरे फाइल को जब लिंक करना हो थ्रू टेक्स्ट या थ्रू फोटो, वो किस तरह से हम लोग करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग जिस तरह से फाइल रेडी करते हैं नोटपैड में जाके पहले फर्स्ट नोटपैड को स्टार्ट कर लेते हैं। नोटपैड को स्टार्ट करने के बाद यहाँ पे अपना टाइप कर लेंगे फर्स्ट HTML, हर बार की तरह इस बार भी। और उसके बाद यहाँ पे बॉडी बीजी कलर जो होता है ना, बॉडी बीजी कलर अपना यहाँ पे सेट कर लो, पिंक ब्लू ब्लैक ग्रीन जो देना है वो दे देना। देने के बाद उसके बाद यहाँ पे सपोज़ लिंक करने से पहले कुछ फ़ोटोज़ हम लोग पहले रेडी कर लेते हैं। जैसे सपोज़ फ़ोटो रेडी करने के लिए यहाँ पे तो इमेज को लाने के लिए हम लोग का जो पाथ देना पड़ता है और जो कमांड टाइप करना पड़ता है उसके लिए यहाँ पे टाइप करेंगे image S R C. S R C का मतलब इमेज, I am जी मतलब इमेज, एस आर सी मतलब सोर्स या स्क्रीन बोल सकते हैं। अब यहाँ पे हम लोग को जो वॉलपेपर लाना है वो वॉलपेपर पहले हम लोग देखेंगे कि हमारे सिस्टम में वो वॉलपेपर किस जगह पे है। दिस पीसी पे क्लिक करते हैं और यहाँ से जाते हैं ड्राइव डी में। ड्राइव डी में जाने के बाद यहाँ पे हम लोग को वॉलपेपर का एक फ़ोल्डर दिखेगा। इस फोल्डर में से हम लोग जो वॉलपेपर लाना चाहते हैं, सपोज़ हम लोग एनिमल्स का ले लिया, तो यहाँ पे जो भी फ़ोटोज़ लेना है हम लोग को राइट क्लिक करके यहाँ से उसके ऊपर प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे और उस फाइल को हम लोग सिलेक्शन करेंगे। सिलेक्शन करने के बाद फिर उसको कंट्रोल सी से कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद ओके करेंगे। अब ये पूरा पाथ हम लोग को यहाँ पे सेट करना है। सबसे पहले हम लोग डबल कोट्स लगाएंगे और ये किस ड्राइव से ला रहे हैं हम लोग, डी ड्राइव से, डी क्लोन बैक स्लैश, और यहाँ पे हमने दिया फर्स्ट वॉलपेपर, मतलब जो मेन फोल्डर का नाम है वो नाम दे दिया। उसके बाद सब फोल्डर उसके अंदर क्या है, उसके अंदर सब फोल्डर्स है हम लोग का एनिमल्स, एनिमल्स ले लिया। एनिमल्स लेने के बाद फिर बैक स्लैश दिया और कंट्रोल we से पेस्ट कर दिया। नाउ डबल कोट्स क्लोज कर देना। उसके बाद एक काम हम लोग को और भी यहाँ पे करना होगा, इसका हाइट और विड्थ ये सेट करना पड़ेगा। तो हाइट और विड्थ सेट करने के लिए हम लोग पहले फर्स्ट यहाँ पे क्या करेंगे, स्पेस देकर यहाँ पे टाइप करेंगे H E I G S T height equals to, suppose यहाँ पे 250 दे दिया, और फिर विड्थ जो है इसका वो यहाँ पे फिर से 250 दे दिया, और फिर से इसको डबल कोट्स बंद करके ब्रैकेट बंद करेंगे। और उसके बाद यहाँ पे हम लोग को क्या करना है, HTML को बंद कर देना है।
अभी नॉर्मली हम लोग इस फाइल को पहले सेव कर लेंगे, सेव या सेव एज कुछ भी कर लेते हैं। सपोज़ ये फाइल जो है कहाँ पे सेव करना है, डेस्कटॉप पे सेव करना है। इस फाइल का नेम हमने दे दिया tiger, tiger dot H T M L, save हो गया, ठीक है। उसके बाद जस्ट यहाँ पे कलर को चेंज कर देते हैं, कलर को चेंज करके यहाँ पे दे देते हैं ग्रीन, और जस्ट यहाँ पे सब कुछ एज इट इज़ पहले जैसा रहेगा। यहाँ पे सिर्फ फाइल नेम जो है वो चेंज कर देते हैं। यहाँ पे राइट क्लिक किया, राइट क्लिक करके यहाँ से प्रॉपर्टीज़ में आ गए, प्रॉपर्टीज़ में आके फाइल नेम को सिलेक्शन किया, control C for copy, copy करने के बाद फिर इस फाइल में आएंगे और कंट्रोल we से पेस्ट कर देंगे। फिर से फाइल में जाकर सेव एज कर देंगे। सेव एज करने के बाद अगेन यहाँ से डेस्कटॉप सिलेक्शन करेंगे। डेस्कटॉप सिलेक्शन करने के बाद ये फाइल हो गया cat file, cat dot H T M L, save, ठीक है। उसके बाद अब हम लोग नेक्स्ट जो फाइल बनाएंगे, सपोज यहाँ पे हम लोग कलर ब्लू दे दिया और यहाँ पे ये वाला पे राइट क्लिक किया, नेक्स्ट प्रॉपर्टीज में गए, control C, okay, control V, फिर फाइल में आए, सेव एज किया, सेव एज करके इसका नेम दे दिया horse, horse dot H T M L, और यहाँ से ले लिया डेस्कटॉप, इसको भी सेव कर दिया। नेक्स्ट फिर से इसको डिलीट करेंगे। इस तरह से जितना भी फाइल हम लोग चाहें हम लोग रेडी कर सकते हैं। तो अब हम लोग इसको भी रेस किया, रेस करके सपोज नेक्स्ट ये ले लिया, प्रॉपर्टीज़ में गए, इसके नेम को सिलेक्शन किया, कंट्रोल सी से कॉपी, ओके, फिर यहाँ पे जाके इसको पेस्ट कर दिया और बैकग्राउंड कलर को चेंज करके सपोज येलो कर दिया, ठीक है। फिर फाइल में जाके सेव एज करेंगे। सेव एज करने के बाद अब यहाँ पे हम लोग जस्ट dog dot H T M L कर दिया। तो इस तरह से हम लोग सपोज फोर फाइल हमने रेडी कर दिया। पूरा ओवरऑल क्लोज कर लो। अभी ये टाइगर वाला फाइल आ गया, ओपन करो, ठीक है। अभी इसमें कोई लिंक नहीं आ रहा है क्योंकि लिंक हमने अभी बनाया नहीं है इसमें, ठीक है। तो लिंक लाने के लिए हम लोग को फाइल में क्या करना होगा, इसको राइट क्लिक करके open with, open with notepad, यहाँ पे एंटर करेंगे और यहाँ पे हम लोग लिंक करने के लिए यहाँ पे टाइप करेंगे A H R E F. H R E F का मतलब हॉरिजॉन्टल रेफरेंस। रेफरेंस हम लोग यहाँ पे दे देंगे। रेफरेंस क्या देंगे? एच आर ई एफ देने के बाद यहाँ पे डबल कोट्स लगाएंगे। सपोज टाइगर को हम लोग कैट के साथ लिंक कर रहे हैं, cat dot H T M L, और यहाँ पे डबल कोट्स बंद, ब्रैकेट बंद। उसके बाद जस्ट यहाँ पे नीचे आकर, मतलब जस्ट इस लाइन के नीचे आकर, तो इस लाइन के नीचे जाने के लिए यहाँ पे क्लिक करके एंड एंड प्रेस करेंगे कीबोर्ड से और एंटर करेंगे और यहाँ पे जाके हम लोग को एंकर बंद कर देना है। A for anchor, H R E F मतलब हॉरिजॉन्टल रेफरेंस। जो एंकर हमने यहाँ पे ओपन किया है उसी एंकर को यहाँ पे हम लोग क्लोज कर देंगे। एंकर को क्लोज करने के बाद जस्ट अब इसको सेव एज नहीं करना है, जस्ट सेव कर देना है। किस लिए? अपडेट के लिए। मतलब जो अपडेशन हमने सेट किया, मतलब हाइपर लिंक सेट किया, उसको हम लोग यहाँ से अपडेट कर देंगे। अभी यहाँ से इसको सेव कर दिया, अब यहाँ से इसको क्लोज कर देंगे। अभी हम लोग इसको लिंक किसके साथ किए? कैट के साथ किए। अब कैट वाला फाइल ओपन करेंगे, ओपन विथ नोटपैड। अभी यहाँ पे जस्ट यहाँ पे भी उसी तरह से A H R E F equals to, suppose इसका लिंक हम लोग हॉर्स के साथ करना चाहते हैं, तो यहाँ पे टाइप कर दिया horse dot H T M L, और फिर उसी तरह से एरो से नीचे आएंगे, एंड बटन प्रेस करके एंटर करेंगे और यहाँ पे जाके एंकर को क्लोज कर देंगे। फिर से इसको भी अपडेट कर दिया, सेव में कर देंगे क्लिक। उसके बाद अब नेक्स्ट उसको किससे लिंक किए थे? हॉर्स से। हॉर्स को ओपन करो, नोटपैड में जाओ, यहाँ पे भी जस्ट उसी तरीके से एंटर करके नीचे आओ, यहाँ पे टाइप करो A H R E F equals to double quotes लगाओ, इसको तुम डॉग से कर रहे हो, dog dot H T M L, double quotes बंद, ब्रैकेट बंद, फिर एरो से नीचे आके एंड बटन प्रेस करके एंटर कर देना और फिर यहाँ पे एंकर को क्लोज कर दो। क्लोज करने के बाद फिर फाइल में जाके इसको भी सेव कर दो, ठीक है। उसके बाद कौन सा फाइल आ रहा है? डॉग आ रहा है। डॉग को फिर ओपन करेंगे, ओपन विथ नोटपैड। अच्छा, अभी यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करना, टाइगर को हमने कैट से किया, कैट को हमने हॉर्स से किया, हॉर्स को हमने डॉग से किया। अब डॉग को किससे करेंगे? जो हम लोग को रोटेशन साइकिलिंग होगा, उसके लिए यहाँ पे हम लोग को ये देखना है कि हमने स्टार्ट किस किस फाइल से किया था। हमने स्टार्ट जो है टाइगर फाइल से किया था, तो जाहिर है साइकिलिंग करने के लिए हम लोग को रोटेशन करने के लिए हम लोग को यहाँ पे लास्ट फाइल जो है यानी डॉगी वाला फाइल जो है उसको हम लोग लिंक कर देंगे टाइगर के साथ। H R E F equals to double quotes, यहाँ पे टाइप कर दो tiger dot H T M L, फिर डबल कोट्स बंद, ब्रैकेट बंद, एरो से नीचे आना, एंड बटन प्रेस करके एंटर करना और यहाँ पे फिर एंकर को बंद कर देना। अब क्या करेंगे, फिर से फाइल में जाएंगे और यहाँ से जाके इसको सेव कर देंगे। अब ये ओवरऑल सबको यहाँ से क्लोज कर दो। क्लोज करने के बाद अब यहाँ पे फर्स्ट जो हम लोग फाइल क्रिएट किए थे वो क्या था, टाइगर था। टाइगर पे राइट क्लिक करो, ओपन विथ इंटरनेट एक्सप्लोरर। जैसे ही आप इंटरनेट एक्सप्लोरर में जाओगे यहाँ पे टाइगर पे एक लिंक बन के आ जाएगा। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करोगे ना, ये देखो कैट आ गया। कैट पे क्लिक किए हॉर्स आ गया, हॉर्स पे क्लिक किए डॉग आ गया, डॉग पे क्लिक किए वापस टाइगर आ गया। इस तरह से ये तीनों चारों फाइल में हम लोग का लिंक बन गया। तो इस तरह बहुत सारे फाइलों को हम लोग एक साथ जोड़ सकते हैं और लिंक वाइज हम लोग बना सकते हैं। जैसे जो इंटरनेट के WEBPAGE में हम लोग का बहुत सारा लिंक होता है, हम लोग एक फाइल पे जब क्लिक करते हैं तो दूसरा फाइल उसके लिंक होता है, जुड़ा होता है, वो फाइल ओपन हो जाता है। ठीक है, तो ये था हमारा आज का टॉपिक हाइपरलिंक यानी H R E F horizontal reference, मतलब इस फाइल के थ्रू हम लोग एक दूसरे फाइल को हम लोग लिंक कर सकते हैं। That's all, see you soon, have a nice day.